गुड इवनिंग स्टूडेंट्स, मैं रतन सर KAABIL ACADEMY में आपका स्वागत है। आज का जो टॉपिक है वह है वर्ण विचार, जिसका भी फर्स्ट लैंग्वेज हिंदी है उसके लिए बहुत ही क्या है आवश्यक है। किसी भी आपका टीचर से संबंधित कोई भी एग्जाम है ये जानना बहुत ज़रूरी है। व्याकरण पढ़ना सभी के लिए आवश्यक है क्योंकि इससे रिलेटेड क्वेश्चन आपके एग्जाम में रहता है। तो वर्ण को जानना बहुत ही ज़रूरी है। तो जानते हैं वर्ण के बारे में। तो जो वर्ण विचार है तो भाषा की सबसे छोटी इकाई ध्वनि है और इस ध्वनि को क्या कहते हैं, वर्ण कहते हैं। यानी ध्वनि को ही क्या है जो सबसे छोटी इकाई होती है उसको वर्ण कहते हैं। और वर्णों का जो समूह है या समुदाय है उसको क्या कहते हैं, वर्णमाला कहते हैं। यानी पूरे समूह को क्या कहते हैं, वर्णमाला। इसके बाद जो हमारे वर्ण है तो वर्णों को हम लोगों ने जो विभाजन किया है, जैसे यहाँ पे देख रहे हैं स्वर वर्ण है, व्यंजन वर्ण है, तो कितने होते हैं, तो आप अलग-अलग जब सर्च करेंगे तो अलग-अलग संख्या बताई जाएगी अलग-अलग किताबों में। लेकिन आपको एग्जाम के दृष्टि से आपको याद रखना है कि हमारे जो हिंदी वर्णमाला है, यानी हिंदी में जो वर्णों पूरे वर्णमाला में वर्णों की संख्या है वो है 52 यानी 52 है। आपको ये याद रखना है जो वर्णों की संख्या है वो कितने हैं, 52 है। इसमें से हम देखेंगे जो स्वर वर्ण है जैसे अ, आ, हर्षई, दीर्घई, हर्षौ, दीर्घ, री, ए, ऐ, ओ, औ, ये कितने हैं टोटल, 11 हैं। यदि ये भी पूछेगा कि स्वर वर्णों की संख्या कितनी है तो आपको 11 है। यानी एग्जाम में इसी तरह के प्रश्न पूछते हैं, वर्णों की संख्या कितनी है, स्वर वर्ण कितने हैं, व्यंजन वर्ण कितने हैं, और भी। तो स्वर वर्ण है 11 और इसके अंत में जो आता है अंग और अह, इसको कहते हैं अयोगवाह। इसे क्या कहते हैं, अयोगवाह, यानी इसको कहेंगे अनुस्वर, इसको कहते हैं विसर्ग, अंग और अह। और व्यंजन वर्ण जो है, व्यंजन वर्ण की संख्या कितने हैं, 33 है। और व्यंजन वर्ण कहाँ से है, क ख ग घ से लेकर के आपका जो ह तक जो है ये आपका है व्यंजन वर्ण, और इसकी संख्या है आपका 33। तो स्वरों की संख्या 11 और जो व्यंजन वर्ण है इसका 33। इसमें भी क्या है, जो संयुक्ताक्षर, जो संयुक्त व्यंजन वर्ण है वो है अक्ष, त्र, ज्ञ और स्र, इसको क्या कहते हैं, संयुक्त व्यंजन। और इसके बाद आता है ड और ढ। इन टोटल यानी कुल मिलाकर के आपके कितने हो जाएंगे, 52। तो यही है आपका हिंदी वर्णमाला में वर्ण। तो आपके रहेगा यदि एग्जाम में तो हिंदी वर्णमाला में कितने वर्ण हैं, तो आपका उत्तर होना चाहिए 52 यानी 52। स्वरों की संख्या 11 और व्यंजन जो है, व्यंजनों की संख्या क्या है, 33 है।
नेक्स्ट है वर्ण को जब हम बांटे स्वर और व्यंजन में, स्वर का भी जो प्रकार है, स्वर वर्ण है, स्वर वर्ण के जो प्रकार है, और एक जो देखते हैं उच्चारण के अनुसार उसका भेद यानी उसके प्रकार को। ऐसे स्वर को हम कहते हैं तीन भागों में बांटे हैं, हर्ष स्वर है, दीर्घ स्वर है और प्लुत स्वर। यानी स्वर तीन प्रकार के होते हैं। यदि आपसे पूछा है स्वर कितने हैं तो स्वर तीन प्रकार के होते हैं, हर्ष, दीर्घ और प्लुत स्वर। और उच्चारण के अनुसार स्वर को कितने भागों में है, तीन भागों में इसका भी बांटा गया उच्चारण के अनुसार। यानी अग्र स्वर, ये अग्र होगा, अग्र स्वर है, मध्य स्वर है और पश्च स्वर है। इसी तरह से व्यंजन को भी दो भागों में बांटे हैं व्यंजन को। तो व्यंजन भी जो है, व्यंजन का जो कितने प्रकार का है, तो अब ये हो जाएगा आपका आएगा स्पर्श व्यंजन, अनुनासिक है, अंतस्थ है, उष्म व्यंजन है, संयुक्त व्यंजन है और है उत्क्षिप्त व्यंजन। उत्क्षिप्त क्या होगा, व्यंजन। और लेकिन ये उच्चारण के अनुसार, उच्चारण स्थान इन वर्णों का जो उच्चारण हो रहा है व्यंजन का, उसके अनुसार जो हो जाएगा आपका कंठ्य है, तालव्य है, मूर्धन्य है, दंत्य है, ओष्ठ्य है, दंत ओष्ठ्य है, वर्ष्य है, काकल्य है। क्या है, काकल्य व्यंजन है। ये है व्यंजनों के प्रकार। और एक जो प्रकार वो होता है उच्चारण के अनुसार व्यंजनों के प्रकार, ये हम सभी देखेंगे डिटेल्स में, देखते हैं विस्तारित रूप से जो किसको क्या कहते हैं। अब है जिन ध्वनि के उच्चारण में हवा मुख विवर से आवाज़ गति से निकलती है उन्हें स्वर कहते हैं, या जिन वर्णों के उच्चारण में कम से कम समय लगता है उसे स्वर कहते हैं। तो स्वर का हम कई तरह से हैं, इसका जो डिफिनीशन होता है। तो स्वर के उच्चारण में हमारे जो हवा है जो निकलती है वो किसी विरोध के बिना ही निकल जाती है, यानी कम समय लगता है, उसी वर्ण को हम स्वर कहते हैं। और ये भी क्या होता है, जो बताया था स्वर जो तीन प्रकार के होते हैं, जो मूल स्वर है, संधि स्वर है और एक है आपका दीर्घ स्वर। तो इसमें जो मूल स्वर है, मूल स्वर में क्या आएगा, वे स्वर जिनके उच्चारण में कम से कम समय लगता है, अर्थात जिनके उच्चारण में अन्य स्वरों की सहायता नहीं लेनी पड़ती उसे मूल स्वर कहते हैं। जैसे है माने अन्य स्वरों की सहायता के बिना ही बोलते हैं, अ जो हर्षी है, जो हर्षु है और री है, ये आपका आ जाएगा मूल स्वर में। और संधि स्वर में वे स्वर जिनके उच्चारण में मूल स्वरों की सहायता लेनी पड़ती है उसे संधि स्वर कहते हैं। यानी स्वरों जैसे यहाँ पे आप देख सकते हैं जो संधि स्वर को भी दो भागों में बांटा गया है। एक जो है दीर्घ स्वर, दीर्घ स्वर में क्या होगा, जो सजातीय स्वरों का योग हो, यानी ऐसा स्वर जैसे आ है, आ किससे बना है, अ और अ मिलकर क्या बनता है आ, यानी सजातीय मानी एक ही जैसा है। जैसे है बड़ी ई है, छोटी छोटी मिलकर क्या बन गया बड़ी, यानी हर्षी हर्षी मिलकर क्या बनता है दीर्घी, हर्षु और हर्षु मिलकर क्या बना दीर्घु। तो ये आपका क्या हो जाएगा दीर्घ स्वर, यानी संधि स्वर, यानी दो स्वरों के मिलने से जो एक नया स्वर बना उसे हम संधि स्वर। इसमें भी आपका क्या है, एक है दीर्घ स्वर, जैसे हो गया आपका आ, दीर्घी और दीर्घ उ।
और एक होता है संयुक्त स्वर। एक हो गया दीर्घ और एक हो गया संयुक्त। संयुक्त स्वर क्या है? ये विजातीय स्वरों के, आपको याद रखना है, जो दीर्घ था वो समजातीय स्वरों के मिलने से हुआ था, और ये जो है संयुक्त स्वर वो क्या है, विजातीय स्वरों के मिलने से जो स्वर बनता है उसे संयुक्त स्वर कहते हैं। जैसे हो गया अ एक स्वर है और दूसरा स्वर है हर्षी, तो अ और छोटी के मिलने से क्या बना, ए। अ एक स्वर है दूसरा स्वर है ए, इन दोनों के मिलने से क्या बना, ए। इसी तरह से अ और छोटा उ यानी हर्षु के मिलने से ओ बना, अ और ओ को मिलने से औ बना। तो ये आपका क्या हो जाए, संयुक्त स्वर। तो दीर्घ स्वर और संयुक्त स्वर में क्या अंतर है? दीर्घ स्वर क्या होता है, समजातीय स्वरों के मिलने से बनता है, जबकि आपका संयुक्त स्वर जो है विजातीय यानी दो अलग अलग स्वरों के मिलने से इस स्वर का निर्माण होता है। इसके बाद जो तीसरा स्वर आता है वो था प्लुत स्वर है। प्लुत किसे कहेंगे? वे स्वर जिनके उच्चारण में दीर्घ स्वर से भी अधिक समय लगता है उसे प्लुत स्वर कहते हैं, जिसको हम लोग इस तरह से लिखते हैं, इस तरह से। यानी इसका इस्तेमाल हम कहाँ पर करते हैं, किसी को पुकारने के लिए। किसी को जब पुकारते हैं तो उसमें जो लगने वाला समय है इसी को कहते हैं प्लुत स्वर। जैसे हम किसी को, जैसे यहाँ पर बताया गया, जैसे हम राम बोलेंगे तो राम यदि हम बुलाते हैं किसी को, मोहन बोलेंगे तो सामने रहेगा तो मोहन इधर आओ, लेकिन जब दूर में रहेगा तो क्या बोलते हैं, मोहन इधर आओ। लंबा समय लगता है, मोहन राम। नाटक में इसका इस्तेमाल करते हैं या जो दूर में किसी व्यक्ति को संबोधित करने के लिए करते हैं तो लंबा समय लगता है, उसी को हम लोग कहते हैं लिखते हैं इस तरह से, यानी इस उच्चारण को यदि लिखना पड़ेगा तो इस तरह से, लेकिन नाम तो हम साधारण जैसे लिखना होगा तो ऐसा ही लिखेंगे। तो यही है आपका प्लुत स्वर, यानी पुकारने में, नाटक के संवादों में इसका प्रयोग करते हैं। नेक्स्ट है उच्चारण स्थान की दृष्टि से स्वरों को तीन वर्गों में विभाजित किया गया, वो था स्वर का प्रकार। अब जो है यह उच्चारण स्थान, यानी किस स्वर को हम मुख के किस भाग से उसका उच्चारण करते हैं। तो पहला है अग्रस्वर, अग्रस्वर, मध्य स्वर और पश्च स्वर। अग्रस्वर, अग्र मतलब आगे, यानी जिन स्वरों के उच्चारण में जिह्वा यानी जीभ जो है हमारा, जीभ का अग्रभाग ऊपर उठता है उसे अग्र स्वर कहते हैं। यानी हमारा जो मुख में जीभ है, जीभ का अगला भाग ऊपर उठता है, जैसे है यहाँ पे ई, ई, ए, ऐ, इसका क्या होता है, इसे हम अग्रस्वर कहते हैं। ये आपको याद रखना यहाँ से, ये सब क्वेश्चन जो है इस तरह से पूछा था, कौन सा अग्रस्वर है, ये मध्य स्वर है कि नहीं है, इसमें से आप निकालिए पश्च स्वर कौन सा है, इस तरह से आपके एग्जाम में रहता है। मध्य स्वर, जिन स्वरों के उच्चारण में जिह्वा यानी जीभ समान अवस्था में रहती है, यानी जीभ क्या करती है, ज़्यादा हिलती डुलती नहीं है, समान अवस्था में बनी रहती है, उसे हम लोग क्या कहते हैं, मध्य स्वर। जैसे अ, जब हम अ बोलते हैं तो हमारा जीभ ज़्यादा ऊपर नीचे नहीं करता, एकदम समान अवस्था में बने रहते हैं, अ, अ का उच्चारण जब हम लोग करते हैं। इसके बाद आता है पश्च स्वर यानी जिन स्वरों के उच्चारण में जिह्वा का पश्च भाग यानी पिछला भाग ऊपर उठता है उसे हम लोग क्या कहते हैं? पश्च स्वर कहते हैं। जैसे आ, उ, ओ, औ, यानी इन स्वरों के उच्चारण में हमारा जीभ का क्या आता है? पिछला भाग, इसलिए हम क्या कहते हैं इसे? पश्च स्वर। तो ये जो था ये है उच्चारण के अनुसार स्वरों का वर्गीकरण, यानी क्या हो जाएगा? अग्रस्वर, मध्य स्वर और पश्च स्वर। नेक्स्ट है व्यंजन। व्यंजन वे ध्वनियां जो बिना स्वरों की सहायता लिए उच्चारित नहीं हो सकती, यानी व्यंजन के उच्चारण के लिए स्वरों की सहायता लेनी पड़ती है, उस ध्वनि को कहते हैं या उस वर्ण को कहते हैं व्यंजन वर्ण। जैसे क, क में क्या है? क और अ, कोई भी व्यंजन वर्ण हम लेंगे उसमें क्या आता है? स्वर निहित होता है। तो इसमें क्या होता है और भी जो स्वरों से, जो स्वरों की अपेक्षा अधिक समय लगता है इसका उच्चारण करने में, क्योंकि ये व्यंजन क्या आता है? स्वरों की सहायता के साथ बोली जाती है, स्वर इसमें सम्मिलित होता है। तो व्यंजन के भी प्रकार है, जैसे स्पर्श व्यंजन है, अनुनासिक व्यंजन है, अंतस्थ व्यंजन और भी है। तो स्पर्श व्यंजन जो है, जिन व्यंजनों के उच्चारण में जिह्वा का, जिह्वा का कोई ना कोई भाग मुख के किसी न किसी भाग से स्पर्श करता है, किसी न किसी भाग को स्पर्श करता है, तो स्पर्श व्यंजन कहलाते हैं। जैसे क से लेकर के म तक, क से लेकर के म तक जो 25 व्यंजन है वो क्या है आपके स्पर्श व्यंजन में आते हैं। क से लेकर के म तक, जैसे क ख ग घ अंग च छ ज झ य, इस तरह से प फ ब भ म, म तक को कहते हैं हम लोग स्पर्श व्यंजन। इसके बाद है अनुनासिक व्यंजन, यानी जिन व्यंजनों के उच्चारण में वायु नासिका मार्ग से निकलती है, यानी नाक से होकर के निकलती है, अनुनासिक व्यंजन कहलाते हैं। जैसे है अंग, य, र, न, म, ये क्या है? अनुनासिक हैं। अंतस्थ व्यंजन, जिन व्यंजनों के उच्चारण में मुख बहुत संकुचित, बहुत संकुचित हो जाता है, फिर भी वायु स्वरों की भांति बीच से निकाल, निकल जाती है, आ, निकल जाती है, उस समय उत्पन्न होने वाली ध्वनि अंतस्थ व्यंजन कहलाती है। और आपको नाम याद रखना है, डिफिनीशन आपसे नहीं पूछा जाएगा, सिर्फ आपको याद रखना है कौन सा व्यंजन किस वर्ग में आता है, तो आपको एकदम याद रखना है अंतस्थ व्यंजन। यहाँ से बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं आपके एग्जाम में, य, र, ल, व, ये क्या है आपके अंतस्थ व्यंजन है। अंतस्थ व्यंजन कौन सा है? य, र, ल, व। नेक्स्ट है उत्क्षिप्त, उत्क्षिप्त व्यंजन, जिन व्यंजनों के उच्चारण में जिह्वा की उल्टी हुई नोक तालु को छूकर झटके से हट जाती है, उन्हें क्या कहते हैं? उत्क्षिप्त व्यंजन कहते हैं। जैसे र, ढ, यह उच्छिष्ट व्यंजन आता है। और ऊष्म व्यंजन जिन व्यंजनों के उच्चारण में एक प्रकार की गर्माहट या सुरसुराहट सी प्रतीत होती है उसे कहते हैं ऊष्म व्यंजन। जैसे स, श, स, ह, ये आपके हो जाएंगे ऊष्म व्यंजन। जैसे अंतस्थ व्यंजन आपको याद रखना है, इस तरह से आपको ऊष्म व्यंजन भी बहुत एग्जाम में आता है ऊष्म व्यंजन का। तो तालव्य श है, मूर्धन्य श, दंत स और ह है। इसके बाद है संयुक्त व्यंजन है। संयुक्त व्यंजन जिन व्यंजनों के उच्चारण में अन्य व्यंजनों अन्य व्यंजनों की सहायता लेनी पड़ती है उसे संयुक्त व्यंजन कहते हैं। जैसे आपका हो गया अक्ष। अक्ष में क्या है, ये दो व्यंजनों के मेल से बना है, यानी क और मूर्धन्य श के मिल के बना है अक्ष, ये है। लेकिन पढ़ते क्या है इसको उच्चारण की दृष्टि से क और छ पढ़ते हैं, क और छ मिलके अक्ष। तो अक्ष हो गया, दो चीज़ को मिल से क और मूर्धन्य श को मिलने से बना है, लेकिन उच्चारण करेंगे तो जैसे है अक्ष, जैसे कक्षा, छ आता है कक्षा, शिक्षा, क और छ का उच्चारण आता है, लेकिन ये बना है क और मूर्धन्य श से। इसी तरह से आपका जैसे है त्र है, त्र किससे बना है, त्र, त्र बना है त और र के मिलने से बना है त्र। इसके बाद है ज्ञ, ज और य के मिलने से क्या बना है ज्ञ, यानी उच्चारण की दृष्टि इसको कैसे पढ़ते हैं, ग और य। जैसे पढ़ेंगे ज्ञानी तो ग उच्चारण आता है ज्ञानी, लेकिन ये बना है ज और य के मिलने से, इसीलिए इसको कहते हैं संयुक्त व्यंजन, क्योंकि दो व्यंजनों के मिलने से ये बना है। नेक्स्ट है उच्चारण स्थान के अनुसार। ये था व्यंजनों का प्रकार, अब है उच्चारण के अनुसार, यानी व्यंजनों का उच्चारण कहाँ से करते हैं इसी पे इसका, और याद करना भी बहुत ही आसान है, जिस भाग से इसका उच्चारण आता है उसी भाग के ऊपर व्यंजनों का भी नामकरण किया गया है। तो उच्चारण स्थान के अनुसार व्यंजनों को आठ भागों में बांटा गया है। जो है एक है कंठ्य व्यंजन, नाम ही जैसे कंठ, जिसका उच्चारण कंठ से होगा। जिन व्यंजन ध्वनियों के उच्चारण में जिह्वा के पिछले भाग से कोमल तालु का स्पर्श होता है कंठ्य व्यंजन कहलाते हैं। जैसे क, ख, जब इसका उच्चारण करेंगे तो ये क्या है, जिह्वा का जो पिछला भाग है, आपके जो तालु है यानी ऊपर का जो भाग है तालु में, वहाँ टच करता है। जैसे क, ख, ग, घ, अंग, ये है कंठ्य व्यंजन। तालव्य व्यंजन, तालव्य यानी जिन व्यंजनों के उच्चारण में जिह्वा का अग्रभाग कठोर तालु को स्पर्श करता है, यानी जिह्वा का कौन सा अग्रभाग कठोर तालु, तालु में तो ऊपर के मुख में जो ऊपर का जो भाग है, जीभ के ऊपर जो भाग होता है उसे तालु कहते हैं, उसे कहते हैं तालव्य व्यंजन। जैसे च, छ, ज, झ, यानी इसका आप उच्चारण कीजिए और देखिए, देखिए फिर समझ में आ जाए कि हाँ सचमुच में कहाँ से इसका उच्चारण हो रहा है। जैसे बोला गया जिह्वा का अग्रभाग कठोर तालु को छुएगा, तो जैसे च, च का उच्चारण करने से जिह्वा का अग्रभाग क्या है, तालु को स्पर्श कर रहा है। छ, ज, झ, य, स, ये है तालव्य व्यंजन। मूर्धन्य व्यंजन कठोर तालु के मध्य का भाग, कठोर तालु के मध्य का भाग जिसको मूर्धा कहते हैं, जब जिह्वा की उल्टी हुई नोक का निचला भाग, उल्टी हुई नोक का जिह्वा का निचला भाग मूर्धा से स्पर्श करता है, ऐसी स्थिति में उत्पन्न ध्वनि को क्या कहते हैं? मूर्धन्य व्यंजन। जैसे ट, ठ, ड, ढ, आप बोलिए ठ, ठ बोलिए, देखिए जीभ आपका थोड़ा सा उलट जा रहा है, ठ, ड, ढ, र, ये सब क्या है? मूर्धन्य व्यंजन। आप इसका नाम और जो व्यंजन हमने यहाँ पे लिखा इस व्यंजन का उच्चारण करके फिर मिलाइए, देखिए ठीक आपके साथ मिल रहा है। इसके बाद जो व्यंजन है वो है दंत्य व्यंजन। दंत्य यानी जिन व्यंजनों के उच्चारण में जिह्वा की नोक ऊपरी दांतों को स्पर्श करती है दंत्य व्यंजन कहलाती है। यानी जिह्वा का नोक क्या करेगा? दांतों को टच करेगा, इसलिए दंत, दंत, दांत से दंत। तो त, थ, त, थ, द, ध, स, ये क्या है? दंत्य व्यंजन है। जब उच्चारण करेंगे त तो देख रहे हैं जिह्वा क्या रहा है? दांत से टच कर रहा है। थ, द, इसीलिए इसको दंत व्यंजन कहा गया। अब ओष्ठ्य, ओष्ठ्य मैंने ओठ यानी लिप जो है आपका, जिन व्यंजन के उच्चारण में दोनों ओष्ठों द्वारा श्वास का अवरोध, अवरोध मतलब रोका जाता है थोड़ा देर के लिए होता है, उसे ओष्ठ्य व्यंजन कहलाता है। यानी बिना ओष्ठ के टकराए ये व्यंजन का उच्चारण नहीं होता। जैसे प, प बोलेंगे तो आपका क्या होगा, दोनों जो लिप है वो टच कर रहा है, प, बिना लिप को टच किए आप प का उच्चारण नहीं कर सकते हैं। फ, ब, भ, म, इसीलिए इसे हम लोग क्या कहते हैं, ओष्ठ व्यंजन कहते हैं। आप भी उच्चारण करके देखिए कि टच हो रहा है कि नहीं, या बिना ओष्ठ का उच्चारण किए हुए, बिना लिप को टच किए हुए प का उच्चारण कीजिए, देखिए हो रहा है कि नहीं, तो नहीं कर पाएंगे। प, फ, ब, भ, म, इन सब के उच्चारण में क्या कर रहा है आपका लिप जो है, ओष्ठ जो है टच हो रहा है, इसीलिए इसको क्या कहते हैं, ओष्ठ व्यंजन। यानी आपके जो श्वास वायु निकल रही है उसको थोड़ा देर के लिए रोकता है। नेक्स्ट है दंत ओष्ठ व्यंजन। दंत मीन्स दांत, ओष्ठ मीन्स ओठ। जिन व्यंजन के उच्चारण में निचला ओष्ठ दांतों को स्पर्श करता है, यानी निचला ओठ क्या करेगा, दांतों को स्पर्श करता है, दंत ओष्ठ व्यंजन कहते हैं इसे। व, व यानी व को उच्चारण करेंगे व, तो जो निचला जो ओठ है वो क्या हो रहा है, दांत की तरफ खींचा चला जाता है, तो वह दंत ओष्ठ व्यंजन यानी व कहलाता है। ये क्या है, एक है आपका। वर्त्स्य व्यंजन है। वर्त्स्य व्यंजन जिन व्यंजनों के उच्चारण में जिह्वा के ऊपरी मसूड़ों, जिह्वा के जो ऊपर मसूड़ा है यानी वर्त्स्य जो है का स्पर्श करता है, वर्त्स्य व्यंजन कला। जैसे न, र, ल, इसका उच्चारण करके देखिए, न, र, ल, इसको कहते हैं वर्त्स्य व्यंजन। काकल्य, काकल्य व्यंजन जिन व्यंजनों के उच्चारण में अंदर से आती हुई श्वास तीव्र वेग से स्वर यंत्र यानी मुख पर संघर्ष उत्पन्न करती है, काकल्य, काकल्य व्यंजन कहलाती है। जैसे ह, तो आपको याद रखना है ये काकल्य व्यंजन एक ही है, वो है ह।
क्या है? ह। तो ये आपको याद रखना काकलीय व्यंजन क्या है। उष्म व्यंजन ज़्यादातर आता है, हाँ, अंतस्थ व्यंजन आता है, और एक आपको याद रखना है काकलीय व्यंजन क्या है। इसके बाद है अयोगवाह। आयोग, अयोगवाह है। अयोगवाह किसे कहते हैं? हिंदी वर्णमाला में ऐसे वर्ण जिनकी गणना ना तो स्वर में और ना ही व्यंजनों में की जाती, उन्हें अयोगवाह कहते हैं। और अयोगवाह की संख्या कितना होती है? दो। ये भी कई बार एग्जाम में, सीटेट के एग्जाम में आ चुका है। कितने अयोगवाह है हिंदी वर्णमाला में? दो। कहीं कहीं आपको चार लिखा हुआ मिला, लेकिन आपका आंसर क्या होगा? सटीक आंसर क्या है? दो अयोगवाह। वो क्या है? अनुस्वार, जो ऐसे ऊपर में लिखते हैं किसी चीज़ के ऊपर में ऐसे जो बिंदी डालते हैं वो क्या है? अनुस्वार। जो अंग बताया था, अंग और अह। और ये क्या है? विसर्ग। विसर्ग जो ऐसे दो जीरो डालते हैं, जैसे हो गया अंदर, मंदिर, अनुस्वार आ जाता है। जैसे प्रातः, अतः, ये क्या है? विसर्ग। तो अयोगवाह कितने हो गए? दो, अनुस्वर और विसर्ग। कभी कभी पूछता है, इस तरह का सिंबल दे देगा, ये कौन सा है? विसर्ग है, अनुस्वर है, अनुनासिक है, अयोगवाह है। तो ये क्या है? आपका विसर्ग है और क्या है ये? अयोगवाह है। अयोगवाह कितने हैं? दो। इसके बाद है निर्नुनासिक, ये भी एक है। केवल मुंह से बोले जाने वाला सस्वर वर्णों को क्या कहते हैं? निर्नुनासिक कहते हैं। सिर्फ मुंह से, जैसे इधर उधर, आप, अपना, घर इत्यादि। तो प्रत्येक वर्ण के अंतिम वर्ण और अनुस्वर को छोड़कर अन्य सभी वर्ण क्या होते हैं? निर्नुनासिक हैं। और एक आता है अनुनासिक भी, जैसे आपको ये दिया गया चंद्र और बिंदु, एक आता है ये चंद्र और एक आता है चंद्र बिंदु के साथ, इसे क्या कहते हैं? अनुनासिक। जैसे चांद, माँ, इस तरह का जो एग्जाम्पल आता है ये है। इसके अलावा और भी है, जैसे ये लिखते हैं जी, ये क्या है? अंग्रेजी से आगत जो अ, जैसे ऐसा लिखते हैं अ, इसका उच्चारण क्या होता है? अ। जैसे डॉक्टर, डॉक्टर में कैसे लिखते हैं ये अंग्रेजी से क्या है? जैसे डॉक्टर, इस सबसे क्या है? ये आगत वर्ण है अ। नेक्स्ट है कंपन के आधार पर अब वर्ण, तो ये था वर्ण और जो स्वर और व्यंजन। अब देखें कंपन के आधार पर क्या वर्ण के दो भाग हैं, एक है घोष और एक है अघोष। घोष और अघोष, घोष को क्या कहते हैं? सघोष भी कहते हैं। तो घोष यह कंपन के आधार पर, कंपन अर्थात हम जब बोलते हैं तो हमारे गला में कंपन जो होता है उसके आधार पर इस वर्णों का वर्गीकरण किया गया। तो घोष, घोषों की संख्या कितनी होती है? इकतीस वर्ण है हिंदी वर्णमाला में। इन वर्णों के उच्चारण में केवल गले के कंपन से क्या है? गुंज, गुंज यानी गले के कंपन के गुंज को हम लोग नाद कहते हैं, नाद का उपयोग होता है, तो इनको कहते हैं घोष। जैसे है प्रत्येक वर्ग का तीसरा, चौथा और पांचवा जो पांचवा वर्ण है वो क्या होता है? घोष होता है। और याद रखना भी आसान है। क्या बताया गया? तीसरा, चौथा और पांचवा, यानी लास्ट का जो तीन वर्ण है, लास्ट का तीन है, यानी जैसे ये क्या है? क वर्ग, क ख ग घ अंग, क वर्ग है। इसी तरह से च वर्ग, ट वर्ग, त और प वर्ग है। पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, यानी ये तीन नंबर, ये जो आ गया आपका तीसरा, चौथा, पांचवा, यानी यहाँ से लेकर यहाँ तक ये सभी क्या आ जाएगा आपका घोष में। तीसरा, चौथा, पांचवा आपको इस तरह से याद रखना है। तीसरा यानी लास्ट का जो तीन अक्षर हैं, जो तीन वर्ण है, उसको कहते हैं हम लोग घोष या सघोष। और इसके अलावा जैसे य, र, ल, व, व, ये जो है ये और सभी स्वर हैं, जितने भी स्वर हैं इसके अलावा सभी क्या हैं? घोष हैं। सभी क्या हैं? घोष। यानी ये कंपन के आधार पर घोष। इससे भी एग्जाम में इससे रिलेटेड भी प्रश्न रहता है और आया भी है कई बार। इसके बाद है अघोष। अघोषों की संख्या कितनी है? तेरह। यानी इसके उच्चारण में गले में प्रत्येक वर्ग का पहला और दूसरा आता है, इसके उच्चारण में गले में उस तरह से कंपन नहीं होता है। जैसे आप जो उच्चारण करेंगे क ख, यानी पहला और दूसरा च छ ट ठ त थ, तो घोष में क्या था? गले में कंपन हो रहा था। इसमें क्या आवाज़ गति से क्या हो रहा है? वायु बाहर निकल जा रही है, गले में उस तरह से कंपन नहीं हो रही है। तो पहला और दूसरा जो वर्ण है ये क्या आता है? अघोष। और अंतिम का जो तीन वर्ण है वो क्या है? सघोष या घोष। तथा जो तालव्य श, मूर्धन्य श, दंत स, ये क्या आता है? अघोष वर्ण कहलाते हैं। जबकि ह जो था वो किसमें था? घोष में। नेक्स्ट है श्वास वायु के आधार पर वर्ण, वो क्या था? कंपन के आधार पर। अब है श्वास वायु के आधार पर, जैसे अल्प प्राण और एक क्या है? महाप्राण। अल्प प्राण और महाप्राण। अल्प प्राण किसे कहेंगे? अल्प प्राण बोलते समय मुख से कम वायु, बोलते समय मुख से कम वायु निकलती है, आ, निकलती है। प्रत्येक वर्ग का जो पहला, तीसरा और पांचवा वर्ण होगा उसको हम लोग क्या कहेंगे? अल्प प्राण। यानी जब हम बोलेंगे तो वायु क्या होगा? कम निकलेगा मुख से, उसी को हम लोग कहते हैं अल्प प्राण। इसमें क्या जाएगा? पहला, तीसरा और पांचवा, यानी पहला, ये तीसरा और पांचवा, इस तरह से है। यानी इसमें क्या आएगा? पहला, तीसरा, पांचवा। यानी आप इस तरह से याद रखते हैं। ये क्या है? ऑड नंबर, ऑड नंबर में आता है। यानी जैसे पहला ये च, ये ज और ये य है, ये ट, ये ड और ये र, त, द, न, ये प, ब और ये म। यानी पहला, तीसरा और जो पांचवा वर्ण है प्रत्येक वर्ग का, वो क्या आता है आपका? अल्प प्राण श्रेणी में आता है, अल्प प्राण। इसके अलावा है य, र, ल, व और सभी जो स्वर हैं वो सभी क्या हैं? अल्प प्राण हैं।
तो ये था अल्पप्राण। इसके बाद जो आता है महाप्राण। महाप्राण में क्या होता है, जो वायु है, ज़्यादा वायु निकलता है एक साथ बिना आवाज़ के, उसको कहते हैं महाप्राण। इसी से हम लोग समझेंगे कि महाप्राण इसमें कौन कौन सा होगा। तो जैसे हमने देखा जो पहला, तीसरा और जो पांचवा है, यानी जो ऑड नंबर है वो क्या था आपका, अल्प प्राण है। लेकिन इसी में जब देखेंगे दूसरा, यानी दूसरा और जो चौथा आता है ये क्या होता है, महाप्राण, यानी दूसरा महाप्राण, दूसरा और चौथा किस श्रेणी में आएगा, महाप्राण। यानी ये जो श्रेणी आ जाएगा ये पूरा, और ये जो आ जाएगा ये पूरा, ये किस में आ जाएगा, महाप्राण में। और यहाँ पे जो य र ल व जो बच गया ये क्या है, अल्पप्राण में है। तो महाप्राण में कौन सा आ जाएगा, तालव्य श, मूर्धन श, दंत श और ये जो ह है किस में आ जाएगा, ये महाप्राण में। तो यहाँ देखा हमने, इसको याद रखना भी आसान है, सिर्फ आप एक करते हैं ऑड नंबर, अल्पप्राण और इवेंट नंबर स्थान पर जो आएगा वो क्या है, महाप्राण है। क्योंकि आपका जब प्रश्न पूछा जाएगा तो यही रहेगा इसमें से कौन सा अल्पप्राण है, कौन सा महाप्राण है, याद रखना भी आसान है। घोष और अघोष में भी याद रखना आसान है। घोष यानी सघोष अंतिम का तीन वर्ण, और अघोष पहले जो प्रथम का दो वर्ण, और जो अल्पप्राण है ऑड नंबर यानी एक, तीन और पांचवा स्थान जो ग्रहण करता है, और महाप्राण जो है इवेंट नंबर यानी दूसरा और तीसरा जो स्थान है, ये दूसरा और चौथा स्थान, दूसरा और चौथा स्थान जो है ये किसका है, महाप्राण का। और इसके अलावा तालव्य स, मूर्धन्य स, दंत स और ह है। और अल्पप्राण में य र ल व ये और सभी स्वर है। तो इस तरह से ये क्या था, जो श्वास वायु के आधार पर था अल्पप्राण और महाप्राण। आपका प्रश्न रहेगा रिलेटेड यदि रहेगा जो आ, घोष यानी सघोष भी है और महाप्राण भी है, इस तरह से दिया रहेगा तो आप आराम से कर सकते हैं। कैसे करेंगे, मान लीजिए आपको पूछा गया, जो इस एग्जाम में आया भी है, इस तरह से पूछा गया है, घोष यानी सघोष महाप्राण वर्ण कौन सा है, सघोष और महाप्राण इसमें दोनों जुड़ा हुआ है। तो सघोष आपने देखा कौन सा है, अंतिम का तीन वर्ण, अंतिम का तीन मतलब हो जाएगा एक दो तीन चार पाँच, यानी तीन चार पाँच नंबर का वर्ण क्या है आपका, सघोष। और जबकि महाप्राण क्या है, दूसरा और चौथा है। तो इसमें कॉमन क्या मिलेगा, या नीचे लिखेंगे महाप्राण का दूसरा और चौथा, यानी चौथा वर्ण जो है ये क्या आपके ऑप्शन में देखेंगे चौथा वर्ण कौन सा है जो चौथे नंबर पर आता है, वही क्या आ जाएगा, सघोष और महाप्राण। इस तरह से ऊपर नीचे नंबर लिख कर देखेंगे किस श्रेणी में वो आ रहा है और आराम से वो निकाल सकते हैं। तो इस तरह से प्रश्न पूछा जाता है। तो देखते हैं किस तरह का प्रश्न रहता है।
जो पहला प्रश्न है देखिए, इसके आधार पर जो वर्ण परिचय इसी के ऊपर है, वर्ण विचार के ऊपर। स्वतंत्र रूप से बोली जाने वाली ध्वनियाँ क्या है? स्वतंत्र रूप से यानी जो किसी की सहायता के बगैर बोली जाती है। स्वर, व्यंजन, वर्ण और अक्षर। बहुत ही आसान है। इसका उत्तर क्या हो जाएगा? इसका उत्तर क्या होगा? स्वर, जो स्वतंत्र रूप से बोली जाने वाली ध्वनियाँ है। जबकि व्यंजन क्या है? स्वरों की सहायता से बोली जाती है। कोई भी व्यंजन है उसमें क्या है? स्वर सम्मिलित है। तो दूसरा जो प्रश्न है, निम्नलिखित में से उच्चारण की दृष्टि से स्थान जिह्वा का अग्र नहीं है। जिह्वा का अग्र नहीं है, इसका मतलब उच्चारण करेंगे जिह्वा के आगे वाला भाग से नहीं है, इसका मतलब सभी आगे वाला भाग से होगा और एक है जो अग्र नहीं है। इसका कौन सा होगा? ई, अ, ई, ए, ए, ऐ, अ। जो उच्चारण ही करेंगे तो ये क्या है आपका, क्या आ जाएगा इसमें? अ। अ क्या है? आगे से नहीं, यानी मध्य से बोला जाता है। अ जब बोलेंगे तो मध्य से बोला जाएगा, तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? नंबर टू अ। नेक्स्ट है, हिंदी वर्णमाला में अंग और अ क्या है? अंग और अ, अभी जैसे हमने आपको बताया था अंग और अ क्या है। अंग और अ को क्या कहते हैं हिंदी वर्णमाला में? स्वर, व्यंजन या अयोगवाह, संयुक्त अक्षर, इसे हम लोग क्या कहते हैं? अयोगवाह कहते हैं। अंग और अ को क्या कहते हैं? अयोगवाह, यानी जो क्या होता है, ना तो स्वरों के श्रेणी में आता है ना व्यंजन के श्रेणी में आता है। संयुक्त स्वर, यानी संयुक्त स्वर है। संयुक्त स्वर आपने देखा दीर्घ स्वर और एक संयुक्त स्वर, तो संयुक्त स्वर क्या है? अ, ई, उ, ए। संयुक्त स्वर कौन सा है? इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? ऐ। ऐ क्या है आपका? संयुक्त स्वर है। नेक्स्ट है अंतस्थ व्यंजन है। अंतस्थ, अंतस्थ व्यंजन या स, स या अंग है, अक्षर है, य, र, ल, व, ये भी बहुत ही आसान है। तो इसका उत्तर क्या हो जाएगा? नंबर चार, य, र, ल, व क्या आता है? अंतस्थ व्यंजन आता है। निम्न में से महाप्राण ध्वनि नहीं है। आपको क्या है? महाप्राण ध्वनि नहीं, यानी चार में से तीन क्या होगा? महाप्राण होगा। और बाद में किताब को बताया था क्या था, जो इवेन नंबर, महाप्राण में इवेन नंबर दूसरा और चौथा स्थान, तो दूसरा क तो पहला स्थान है, तो क ही क्या है यहाँ पर बताया गया महाप्राण ध्वनि नहीं है, तो पहला क, ये घ क्या है, चौथा है य, य तो है उसमें था, तो झ, इसका उत्तर सही उत्तर क्या हो जाएगा? क, यानी पहला स्थान, जबकि बताया गया महाप्राण कौन सा होता है? दूसरा और चौथा स्थान। नेक्स्ट है अघोष ध्वनियाँ होती है। तो अघोष आपको बताया सघोष और अघोष, तो कौन सा होगा? बर की दूसरी व तीसरी, बर की पहली व दूसरी, बर की पहली व तीसरी, बर की दूसरी व चौथी, बहुत ही आसान। तो जो सघोष होता है अंतिम का तीन और जो अघोष है वो प्रथम का दो, यानी पहली और दूसरी, तो क्या हो जाएगा? बर की पहली व दूसरी ध्वनि, तो सही उत्तर इसका क्या हो जाएगा?
नंबर टू, वर्ण की पहली व दूसरी ध्वनि। महाप्राण ध्वनियाँ होती है। अभी अभी बताया महाप्राण कौन सा होता है, तो महाप्राण में क्या बताया था, इवेन नंबर याद रखना है, यानी इवेन दूसरा चौथा, तो दूसरा और चौथा, तो बर की पहली और तीसरी, बर की तीसरी और चौथी, बर की दूसरी और चौथी ध्वनियाँ, यानी यहाँ दिख रहा है दूसरी और चौथी ध्वनि, यानी क्या इवेन नंबर, यहाँ पहली तीसरी पांचवी है। तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा, नंबर थ्री। नेक्स्ट है ए ऐ वर्ण का उच्चारण स्थान क्या है। जब हम बोलते हैं ए ऐ तो कहाँ से इसका उच्चारण हो रहा है, नासिक, नाक से नहीं हो रहा है। मूर्धन्य यानी मूर्धा ऊपर को क्या टच कर रहा है मूर्धा में, या कंठ तालव्य या ओष्ठ्य, तो सही उत्तर क्या हो जाएगा इसका, कंठ तालव्य, यानी ए ऐ ये क्या है, कंठ तालव्य। कौन सा घोष वर्ण है, घोष वर्ण, इसमें से घोष आपको कहते हैं, घोष क्या बताया था, कहाँ होता है, यानी तीसरा चौथा अंतिम का जो तीन है वो क्या होता है, घोष। तो अंतिम का तीन ख तो क्या है, क ख दूसरा हो गया, म तो प फ ब भ म क्या है, ये पांचवा है, तो अंतिम तीन में ये पड़ता है, जबकि च पहला है, ट ठ ये दूसरा है, तो घोष क्या हो जाएगा, यानी इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा, नंबर नंबर टू यानी म। नेक्स्ट है भाषा की सबसे छोटी इकाई क्या है। सबसे छोटी इकाई भाषा की लिपि, वर्ण, शब्द या वाक्य। तो सबसे छोटी इकाई क्या है, यह भी बहुत ही आसान है। तो वर्ण जो है इसकी क्या है, सही उत्तर है इसका, भाषा की सबसे छोटी इकाई को वर्ण कहते हैं। निम्नलिखित में से स्पर्श संघर्षी व्यंजन है। अब स्पर्श संघर्षी व्यंजन जो हमने आपको नहीं बताया है, स्पर्श और संघर्षी व्यंजन है जिसको उच्चारण में जिसको संघर्ष करना पड़ता है श्वास को बाहर आने में, ये कौन सा, ये आपका आ जाएगा, आप हमेशा याद रखिएगा, जो च वर्ग है, च छ ज झ या जो च वर्ग है इसका ही कहते हैं स्पर्श संघर्षी वर्ण। यहाँ पे च छ ज झ में से ज जो मिल रहा है, ज द, ये दूसरा वर्ग है ज, यानी ये है स्पर्श संघर्षी व्यंजन। तो सही उत्तर इसका क्या हो जाएगा, नंबर एक ज। निम्नलिखित में से किस वर्ण का मूल उच्चारण हिंदी में प्रचलित नहीं है। जो मूल उच्चारण होता है, यानी उच्चारण तो है लेकिन इसका मूल उच्चारण हिंदी में नहीं आता है, उसका सही उत्तर स्र छ जो अक्षर है री और स, तो क्या होगा इसका सही उत्तर, इसका सही उत्तर हो जाएगा री। इसका मूल उच्चारण क्या है हिंदी में प्रचलित नहीं है। नेक्स्ट देखते हैं, निम्न में से महाप्राण वर्ण है। महाप्राण, तो महाप्राण अभी बताया था, महाप्राण, महाप्राण क्या होता है, इवेन वाला याद रखना है, दो और चार, तो आ अ आ ये दो में है, क पहला है, त थ च, तो महाप्राण वर्ण है। तो इसमें से क्या है, थ, ये क्या आ जाएगा? जो स्वर है ये आ, ये भी दूसरा है, अ आ दूसरा है, लेकिन ये जो स्वर जितने भी स्वर है वो किसमें चला जाएगा? अल्प प्राण में। जितने भी स्वर है किसमें होगा? अल्प प्राण में। इसीलिए दूसरा स्थान होते हुए इसमें नहीं, हमने कहा था क वर्ग से लेकर के जो प वर्ग है वहां तक का जो है इवेंट नंबर देखना है, त थ, ये हो जाएगा आपका महाप्राण। ख है, ख क्या है? अघोष व्यंजन, अल्पप्राण व्यंजन, घोष व्यंजन या विवृत है। तो क ख, तो घोष अघोष अल्पप्राण, तो हम लोग देखेंगे इसी तरह से। अघोष क्या बताया था? पहला दो, क ख ये इसमें पड़ता है। अल्पप्राण क्या बताया था? जो अल्पप्राण में ऑड नंबर एक तीन इसमें नहीं है, तो ये तो पहला ही मिल गया। तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? पहला ये अघोष व्यंजन है। इसके बाद है उष्म महाप्राण वर्ण है। उष्म महाप्राण जो उष्म भी होगा और महाप्राण भी होगा। तो इसमें उष्म व्यंजन कौन सा है? उष्म व्यंजन पहले वो खोजना है, उष्म व्यंजन कौन सा और महाप्राण। महाप्राण के लिए जैसे सिस्टम हमने बताया था आपको, जो इवेंट नंबर देखना है दूसरा और चौथा। तो दूसरा चौथा में जैसे ये तो दूसरा में पड़ रहा है, ये पहला नहीं होगा, ट ये पहला नहीं होगा, और उसके बाद जो था ये है, तो ये महाप्राण में पड़ रहा है, लेकिन उष्म भी खोजना है आपको, मैच करना है। तो ये उष्म ने उष्म के श्रेणी में ये आता है। तो सही उत्तर इसका क्या हो जाएगा? नंबर फोर इसका सही उत्तर होगा, जो उष्म भी है और महाप्राण भी है, दोनों ध्वनियां हैं। ज्ञ को वर्णमाला में माना जाता है। ज्ञ, ज्ञ जैसे अभी बताया आपको, ज्ञ किससे मिलकर बना है? ज, हल और य से मिलकर के ज्ञ बना है, उसका उच्चारण होता है ग और य का उच्चारण। ज्ञ ये कैसा है? संयुक्त व्यंजन, स्वर संधि, अनुस्वर और व्यंजन है। तो ये क्या हो जाएगा? संयुक्त व्यंजन। क्या हो जाएगा ये? संयुक्त व्यंजन। इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? नंबर एक, संयुक्त व्यंजन। निम्न में से कौन सा वर्ण स्पर्श संघर्षी है? स्पर्श संघर्षी थोड़ा देर पहले मैं आपको बताया कि स्पर्श संघर्षी किसको कहेंगे। च वर्ग के वर्णों को क्या कहते हैं? स्पर्श संघर्षी वर्ण कहते हैं। तो च वर्ग में क्या आता है? झ, च छ ज झ, झ च वर्ग में है, तो इसका सही उत्तर यही है। ट स ह ये च वर्ग में नहीं आता है, तो इसका सही उत्तर क्या है? झ। निम्नांकित में से सघोष ध्वनि कौन सी है? सघोष, सघोष के लिए क्या बताया था? घोष को ही सघोष कहते हैं, घोष अघोष यानी सघोष। सघोष के लिए क्या था? अंतिम तीन वर्ण सघोष है, तो अंतिम तीन, तो त पहला हो गया, ये तब सघोष में नहीं आएगा। त थ द, ये है द, ध ये चौथा, तो ये तीसरा और चौथा है, अंतिम तीन वर्ण। प पहला है, क भी पहला है, तो ये भी नहीं होगा, ये भी नहीं होगा, तो सही उत्तर क्या होगा? नंबर टू, यानी ये द और ध क्या है? सघोष ध्वनि।
इसके बाद है अयोगवाह कहा जाता है। अयोगवाह किसे कहते हैं, यानी इसमें से बताया गया जैसे विसर्ग है, महाप्राण, संयुक्त व्यंजन, अल्पप्राण। अयोगवाह में हम बताया कितने होते हैं नंबर दो, अनुस्वर और विसर्ग, यानी अनुस्वर और दो बिंदी जो देते हैं विसर्ग, तो उसको कहते हैं। तो यहाँ पे सही उत्तर क्या हो जाएगा, विसर्ग, यानी विसर्ग को अयोगवाह कहा जाता है। तो किस तरह से देखा, बहुत सारे बच्चे ये नहीं समझ पाते हैं कि घोष सघोष क्या है, अल्पप्राण महाप्राण क्या है, जब उसको जोड़ देते हैं। तो आज का जो हमारा यदि आप ये जो देख रहे हैं तो बहुत ही आसानी से आप जो ज्वाइंट क्या हुआ जो क्वेश्चन रहेगा या जो आपको मैच करना होता है बहुत ही आसानी से आप कर सकते हैं। यानी घोष महाप्राण बोल दिया या अघोष महाप्राण बोला, घोष अल्पप्राण बोला या अघोष अल्पप्राण, जैसे ऊष्म था मिला हुआ, तो इस तरह से किसी भी तरह का मिक्स करके देगा तो वही याद रखेंगे। जो पहला दो, अंतिम का तीन, ऑड नंबर, इवेन नंबर वाला वर्ण, तो आप आराम से क्या कर सकते हैं उसको इमेजिन करेंगे, क्वेश्चन का आंसर बहुत ही जल्दी आप दे सकते हैं। और ये जो है वर्ण विचार, ये आपका सी टेट का एग्जाम हो, पी पी आर टी के एग्जाम हो, अपर प्राइमरी जो वेस्ट बंगाल का इसका एग्जाम हो, या प्राइमरी टेट का एग्जाम हो, या कोई भी है, यदि हिंदी आपका पहला लैंग्वेज है तो आपके लिए ये बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि कहीं से कहीं प्रश्न क्या है पूछ देता है। तो आपको यदि हमारा यह वीडियो पसंद आए तो आप हमारे वीडियो को लाइक करें, हमारे वीडियो को इसको शेयर करें और सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। हमारे चैनल पर जिस तरह देख रहे हैं हमारा चैनल है इस तरह से आपका KAAbil ACADEMY. तो आशा करता हूँ आपको बहुत अच्छा लगा होगा। इस तरह का वीडियो देखने के लिए हमारे साथ बने रहें। धन्यवाद।